सम्विधान दिवस पर खुशी का माहौल फतेपुर से बड़ी खबर सामने आ रही जो मोखे पर पुलिस कर्मियों को दिलाई गई शपत सारे पुलिस कर्मियों ने हाथ बढ़ा कर ली शपत सम्विधान दिवस पर खुशी का माहौल फतेपुर से बड़ी खबर सामने आ रही है जो मोखे पर पुलिस कर्मियों को दिलाई गई शपत जहानबाद थाना अध्यक्ष ने बुलिस वालों को दिलाई शपत बीजेपी की सम्विधान गौरब दिवस यात्रा लखनव से बड़ी खबर एक हजार गाड़ीों का काफिला प्रयाग राजरवाना यत्रा गौरब दिवस यात्रा लखनव से बड़ी खबर सामने आरी है प्जेआई से प्रयाग राजरवाना हुई सम्विधान यात्रा केंद्रे राजमंत्री को अशल किशोर कर रहे नेत्रित पीजेपी की सम्विधान गौरफ दिवस यात्रा लखना उसे बड़ी खबर सामने आ रहे है एक हजार गाड़ियों का काफिला प्रयाग राज्रवाना सम्विधान गौरफ दिवस पर प्रतिमा पर हमला जौनपूर से बड़ी खबर डॉक्टर अमेडगर की प्रतिमा पर हमला और आजग तत्वों ने किया च्छती ग्रस्त जौनपूर से ये खबर सामने आ रहे है जो ग्रामीडों में भारी आक्रोश देखने पगला आरोपियों की ग्रफ्तारी की मांग की जा रही है सराय ख्वाज़ धाना की खटना सम्विधान गौरफ दिवस पर प्रतिमा पर हमला जौनपूर से बड़ी खबर सामने आ रहे है डॉक्टर अमेडगर की प्रतिमा पर हमला अराजक तत्वों ने की आच्छा दिग्रस्त प्रामीडों में भारी आक्रोश आरोपियों की ग्रफ्तारी की मांग की जा रही शौट सर्किट के कारण लगी आग बिजनौर से ये बड़ी खबर सामने आ रहे है बिजनौर के बिजली के तारों में लगी आग बिजनौर से ये खबर असपास के इलाकों में मची अफरा तफरी अग लगने से इलाके में बिजली हुई गुल बिजनौर से बड़ी खबर नूर पुर्थाने के गोहावर इलाके का मामला शौर्ट सर्किट के कारण लगी आग बिजली के तारों में लगी आग बड़ी खबर लगनाउस से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है AI MIM ने सफपा से कटबंधन का भेज़ा प्रस्ताव मीडिया के माध्यम से भेज़ा प्रस्ताव प्रस्ताव पर बोले सफपा नेता उदैवीर से कटबंधन करने के लिए मुलाकात करनी होगी लगनाउस से बड़ी खबर सामने आ रही है AI MIM ने सफपा से गटबंधन का भेज़ा प्रस्ताव मीडिया के माध्यम से भेज़ा प्रस्ताव तबंगों ने महिला को जबन जमकर पीटा राइबरेली से बड़ी खबर सामने आ रही है महिला ने ही महिला को पीटा राइबरेली से बड़ी खबर खेत पर हुई मार पीट का वीडियो हुआ वारत बगल में खड़े लोग बने रहे तमाश पीट मिलेरिया थाना चेत्र का मामला राइबरेली से खबर सामने आ रही है जबंगों ने महिला को जब कर पीटा जमीनी बबात को लेकर की पिटाई राइबरेली से बड़ी खबर महिला ने ही महिला को पीटा हश फायरिंगा वीडियो वायरल फतेफूर से बड़ी खबर सोशल वीडिया पर वीडियो हो रहा वायरल लाइसेंसी रिवॉल्वर से ठोकेचे फायर शादी संभारों का वीडियो सामने आया फतेफुर से ये बड़ी खबर सामने आ रही है जो वीडियो वारल होते ही मचा हड़कम पुलिस पूरे मामले की जाच बड़ताल में जटी फतेफुर से बड़ी खबर सामने आ रही है जो हर्श फाइरिंग का वीडियो सामने आया है तस्वीरे देख सकते हैं आप सोशल बीडिया पर इसका वीडियो वाइरल हुआ है फटिपुर से ये खबर सामने आ रही है लाइसेंसी रिवॉल्वर से छे राउंड फायर किये गए शादी सम्हारों का ये वीडियो है वीडियो वाइरल होते ही मचा हरकम पुलिस पूरे मामले की जाच परताल में जुटी अराजक सत्वों ने पुल की दीवार तोड़ी बड़ी खबर सामने आ रही एक सुपचास साल पुराने पुल की तोड़ी दीवारों ना उसे बड़ी खबर जर जर होने के चलते बंद किया था पुल दिवा तूटते ही लोगों का वगमन शुरू हुआ गंगा घाट के पुराने पुल का ममला राजक तत्वों ने पुल की दीवार तोड़ी 150 साल पुराने पुल की तोड़ी दीवार जरजर होने के चलते बंद किया था पुल दिवा चुटते ही लोगों का वगमन हुआ शुरू नाव से बड़ी खबर सामने आ रही है गंगा घाट के पुराने गंगापुल का मामुदा